Hello students, welcome to school guide. जैसे कि आप सभी को पता है कि मार्च के महीने में है सेशन एंडिंग एग्जाम, तो आज हम करेंगे रिवीजन Class 4 english का। और ये हम रिवीजन जो कर रहे हैं वो हम कर रहे हैं competency wise revision session ending examination के लिए। इससे पहले मैंने पहली जो कॉम्पिटेंसी है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, उसकी रिवीजन की वीडियो मैंने डाल दी है, तो आप उसको जरूर देखिएगा। इसके अलावा अब हमारी जो सेकंड कॉम्पिटेंसी है, जो राइटिंग कॉम्पिटेंसी है, जिसको हम टेक्स्ट बुक बेस्ड क्वेश्चंस भी कहते हैं, जो कि प्रोज और पोएट्री से आते हैं, अब हम उसका रिवीजन करेंगे। इसमें हमारा जो सिलेबस है Unit 6 से लेके Unit 9 तक सिलेबस है Class 4 english में, तो हम हर एक यूनिट का एक वीडियो में रिवीजन करेंगे। 4 यूनिट का 4 वीडियो में ये रिवीजन हम ओवर करेंगे, जिसमें हम सभी क्वेश्चंस को कवर करेंगे। तो आज हम जो रिवीजन करेंगे वो करेंगे Unit 6 का, और इसमें 2 चैप्टर्स है। एक है, जो पहला चैप्टर है that is Hiawatha, और जो दूसरा चैप्टर है that is the scholar's mother tongue. बच्चों, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का रिवीजन करने से पहले सबसे पहले हम ब्लूप्रिंट देखते हैं कि सेशन एंडिंग एग्जाम का ब्लूप्रिंट क्या है। तो जो सेशन एंडिंग एग्जाम है वो रिटन पार्ट आपका 40 मार्क्स का होगा। इसके अलावा 20 मार्क्स ओरल आपका होगा और 20 मार्क्स का आपका एमडीपी होगा। तो इस तरह से बन जाते हैं आपके टोटल 80 मार्क्स। तो रिटन पार्ट जो 40 मार्क्स का होगा उसका बाइफर्केशन देखते हैं कॉम्पिटेंसी वाइज। सबसे पहले जो रीडिंग आपकी कॉम्पिटेंसी है, जिसमें एक रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पैसेज आएगा, आपको एक पैसेज दिया जाएगा जो कि सीन भी हो सकता है और अनसीन भी हो सकता है, उसके ऊपर बेस्ड आपको 5 क्वेश्चंस दिए जाएंगे, 1 मार्क्स ईच। तो रीडिंग की जो वेटेज है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का वो है आपका 5 मार्क्स का। उसके बाद में सेकंड जो आपका आता है that is text book based questions, जो कि आपके प्रोज और पोएट्री से लिए जाएंगे, वो आपके 5 मार्क्स के होंगे, जिसमें ये 3 क्वेश्चन होंगे। एक क्वेश्चन 1 मार्क का आएगा और 2 क्वेश्चन 2-2 मार्क्स ईच। तो इस तरह से हो जाते हैं आपके 5 क्वेश्चंस, उसके सॉरी 5 मार्क्स। उसके बाद में आपका जो ग्रामर पोर्शन होगा वो आपका 10 मार्क्स का आएगा, जिसमें आपके एक एक मार्क्स के आपको 10 क्वेश्चन होंगे आ, मिलेंगे। इसमें आपके फिल इन द ब्लैंक्स हो सकते हैं, या आपको अपोजिट वर्ड्स हो सकते हैं, या इसके अलावा आपके आर्टिकल्स हो सकते हैं, नाउन हो सकते हैं, आपको जम्बल्ड सेंटेंस दिए जा सकते हैं, सेंटेंस बनवाए जा सकते हैं। तो ये आपका ग्रामर पोर्शन होगा। उसके बाद में क्रिएटिव राइटिंग आपका पहले आ, 3 पैसेज आया करते थे जो सेशन एंडिंग है, लेकिन अब केवल 5 मार्क्स का आपका एक पैसेज आएगा। इसमें आपका कोई एसे हो सकता है, किसी चीज के ऊपर आपको 5 लाइंस लिखने के लिए दी जा सकती है। ये आपका जो इसका वेटेज रहेगा क्रिएटिव राइटिंग का वो आपका 5 मार्क्स होगा। उसके बाद में आपका स्पेलिंग्स, तो 5 मार्क्स की आपको स्पेलिंग्स दी जाएगी, जिसमें आपको स्पेलिंग्स पूरी करने के लिए दी जा सकती है। कुछ 3 स्पेलिंग्स या 4 स्पेलिंग्स दी जा सकती है, जिसमें से एक ठीक होगी बाकी गलत होगी, उसको सर्कल करने के लिए कहा जा सकता है। उसके बाद में जो अगला है that is hand writing. Hand writing आपको एक पैसेज दिया जाएगा जो आपको आ, लिखना है करेक्ट पंक्चुएशन के साथ। उसके बाद में वोकेबलरी दी जाएगी जो कि 5 मार्क्स की होगी। इसमें आपके 1 वर्ड हो सकते हैं, इसमें आपको मीनिंग्स हो सकते हैं, आ, किसी भी वर्ड के मीनिंग हो सकते हैं, सिनोनिम एंटोनिम हो सकते हैं।
इसके अलावा आपका, अ, जो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, ईडियम फ्रेज है, ये सभी हो सकते हैं आपके वोकेबुलरी में। तो इस तरह से टोटल आपका हो जाता है रिटन पार्ट 40 मार्क्स का। तो चलिए करते हैं आज का पहली competency, that is reading comprehension. बच्चों सबसे पहले हाईवाथा का पहला क्वेश्चन है, हु वाज हाईवाथा? हाईवाथा कौन था? So the answer is Hiawatha was a young red Indian boy. Hiawatha जो था एक युवा रेड इंडियन बॉय था। रेड इंडियन कौन होते हैं? जो यूएसए के एबोरिजिन्स है, वहां के नेटिव पीपल है, उन्हें बोला जाता है रेड इंडियंस। उसके बाद में अगला क्वेश्चन है, हु वाज नोकोमिस, यानी कि नोकोमिस कौन थी? So the answer is Nokomis was Hiawatha's grandmother. Hiawatha की जो है दादी माँ थी नोकोमिस। उसके बाद में अगला क्वेश्चन है, what did he learn about the birds, यानी कि उसने बर्ड्स के बारे में, चिड़ियाओं के बारे में क्या सीखा? So the answer is he learn the languages of the birds. उसने उनकी पक्षियों की भाषा सीखी, देयर नेम्स, उनके नाम सीखे, एंड ऑल देयर सीक्रेट्स, यानी कि उसके जितने भी सीक्रेट्स थे उनके वो सभी सीखे। और कौन से secrets? Like how they build their nest, वो अपना घोंसला कैसे बनाते हैं, and where they hide in winters, और वो सर्दियों में कहाँ छिप जाते हैं। तो ये सब उसने बर्ड्स के बारे में सीखा। उसके बाद बच्चों फोर्थ क्वेश्चन है, what secrets did he learn about beasts? Beasts का मतलब यहां पर क्या है? बीस्ट्स का मतलब है यहां पर एनिमल्स, यानी कि एनिमल्स के बारे में हायवाथा ने क्या-क्या सीक्रेट्स जो है सीखे। So the answer is he learned how the beavers built their lodges, यानी कि उसने सीखा कि जो बीवर्स होते हैं, जो लाव होते हैं, वो अपने लॉजेस, अपने घर कैसे बनाते हैं। जो बीवर्स का घर होता है उन्हें लॉजेस कहा जाता है। Where the squirrels hide their food, यानी कि जो गिलहरी होती है वो अपना खाना कहाँ छिपाती है। How the reindeer run so swiftly, और जो रेंडियर होते हैं जो पोलर रीजन में पाए जाते हैं वो इतनी तेजी से कैसे, अ, जो है दौड़ते हैं। And why the rabbit is so timid, और जो रैबिट होता है, खरगोश होता है, वो इतने दब्बू या इतने डरपोक स्वभाव का क्यों होता है। तो ये सब सीक्रेट्स उसने एनिमल्स के बारे में सीखे। बच्चों बारी आती है Unit 6 का second chapter the scholar's mother tongue. इसका पहला क्वेश्चन है who came to Akbar's court, यानी कि अकबर के दरबार में कौन आया। So the answer is a learned pandit came to Akbar's court, यानी कि अकबर के दरबार में एक विद्वान पंडित आया। उसके बाद में अगला क्वेश्चन है what did he claim to know, वो क्या जानने का दावा करता है। तो वो क्या जानने का दावा करता है? So the answer is he claimed to know many languages, वो बहुत सारी भाषाएं जानने का दावा करता है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन है how did he challenge everybody, यानी कि उसने सभी को किस तरह से चैलेंज किया। So the answer is he challenged everybody to name his mother tongue, यानी कि उसने सभी को चुनौती दी कि वो उसकी मदर टंग बता करके दिखाए।
तो बच्चों ये था आपका Unit 6 का रिवीजन। Unit 7 के रिवीजन की वीडियो कल आपको मिल जाएगी। और इस तरह से आपके जितने चारों यूनिट्स है उसमें हमने सभी क्वेश्चंस को, जितने भी Textbook क्वेश्चंस है उनको कवर किया है। तो ये रिवीजन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो इसको जरूर करिएगा। यदि बच्चों आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसको लाइक और शेयर कर सकते हैं। साथ ही आपका कोई भी डाउट हो, कोई क्वेरी है तो आप हमें Facebook, Instagram और Telegram पे फॉलो कर सकते हैं। तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया जाएगा और साथ ही नीचे भी आपको हमारे Facebook, Instagram और Telegram का लिंक दिया हुआ है। तो वेट करिए हमारे नेक्स्ट वीडियो का, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।